बदायू में दो मासूम बच्चों की हत्या का सच क्या है ये अभी तक किसी को पता नहीं चल सका है और हत्या की गुत्थी और भी ज्यादा उलज गई है इसे उलजाने का काम खुद SSP के बयान ने किया है इस पूरे मामले को लेकर अपडेट क्या है यही मैं आपको इस वीड बदायू को आप अंतक जरूर देखेगा और अगर अभी तक आपने न्यूज देट इन इंडिया के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर कर लें देखे बीते मंगलवार को बदायू में दो मासूम बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या कर द बड़ेरी से आखरकार जावेद की गिरफ्तारी हो गय इसके बाद पुलिस की तरफ से एक प्रेस कॉणफरेंस किया गया फ्रस कान्फरेंस में पुलिस ने आरोपी साझिद जीसे एंकाउंटर में मार गिराय गया था उसे लेकर कुछ दावे किये और ये दावा जावेद के बयानों के अधार पर किया गया पुलिस ने ये कहा कि साजित के उपर उपरी हवाओं का साया था यानि कि वो मानसिक रूप से बीमार था और यही वज़त थी कि वो अकसर अग्रेस करके घटना का खुलासा करके बस खानापूर्ती कर दी गई हो लेकिन असल वज़े क्या थी इस मौडर की दो मासूम बच्चों की निर्मम तरीके से हत्या करने की वज़े क्या थी आपसे रंजिश वज़े थी कोई और वज़े थी वज़े क्या थी जो परिवार भी जानना और वहाँ पर उसका इलाज चल रहा था कई सालों से उसका इलाज चल रहा था क्योंकि वो मानसिक रूप से बीमार था और यही बज़े थी कि इस बीमारी के कारण वो अक्सर अग्रेसिव हो जाये करता था लेकिन जहां साजिद अपना सलून चलाये करता था उसके आसपास के लोगों से जब बात हम लोगों ने की जब मीडिया वालों ने वहां बात की तो जानकारी ये मिली कि बहुत शांत स्वभाव का था और अगर वो इतना ही अग्रसिफ था तो इतने समय से वहां पर वो सलून कैसे चला रहा था ग्रहकों से वो मिलता था बाचीत करता था वहां वो बहुत शांत स्वभाव का नजर आता था, दोनों भाई माँ पर काम किया करते थे और कभी किसी की कोई नोग जोक नहीं हुई, और यही जो सबसे बड़ा सवाल है कि आखर उस दिन ऐसा क्या हुआ कि उसने उन दो बच्चों की हत्या कर दी, ना कोई लड़ाई, ना कोई सलून का का काम वो करता था, वहां कभी किसी के साथ उसकी कोई लड़ाई नहीं हुई, कोई नोग जोक नहीं हुई, तो आखर अचानक से यह गुसाल प्रवर्ती की बात कहां से आई, जबकि परिवार वालों का भी यही कहना है कि वो शांत स्वभाव का था, कभी ऐसा नहीं, और दूसरा बड़ा सवाल, जिसका खुलासा पुलिस अभी तक नहीं कर पाई है, जिसके बारे में जानकारी पुलिस नहीं दे पाई है, क्योंकि वो सलून में काम करता था और उसने उन दोनों बच्चों की जो हत्या की वो भी चाकू से की, चाकू से 23 बार वार किय पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है, लेकिन पुलिस ने कहा कि उसके पास से तमंचा मिला है, साजिद ने पुलिस के उपर गोलियां चलाई, तमंचा बरामद हुआ, और तभी उसका एंकाउंटर किया गया, यही दलील पुलिस की तरफ से दी ग सवाल का जवाब नहीं मिल पा रहा कि आखर मकसद क्या था, जैसा कि मैंने आपको पहले की वीडियो में भी बताया है, कि परिवार वाले लगातार यही मांग कर रहे हैं कि हमें पुलिस से, हमें सरकार से, किसी और तरह की मदद नहीं चाहिए, हम सिर्फ यह जानना चाहते ह कि आखर हमारे बच्चों का कुसूर क्या था, हमारा कुसूर क्या था, कि उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया, निर्मम तरीके से उनकी हत्या कर दी गई, जबकि हमारी कोई पुरानी रंजिश नहीं थी, हमारी तो अच्छी बात चीत थी, क्योंकि उनका दुकान हमारी कि ठीक सामने था, अब क्या जावेद पुलिस की कस्टेडी में है, जावेद के साथ जब पूश्टाच होगी, तो क्या इन सवालों के जवाब पुलिस दे पाएगी, क्या सटी किसका जवाब मिल पाएगा, कि आखिर उन बच्चों की हत्या के पीछे, मकसद क्या था, क्या इसका जवाब कभी सामने आ पाएगा, यही बड़ा सवाल इस वक्त बना हुआ है, आपको यह वीडियो कैसा लगा और इस पूरी घटना को लेकर, आप क्या सोचते हैं, कॉमेंट करके जरूर बताएगा